वेल तो hey guys, welcome to the my channel, my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है बारहवें QNA में, जो कि आज हमारा बारहवें QNA होने वाला है। सो let's start करते हैं वीडियो को। वेल तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस QNA के जो कि शुरुआत करते हैं एजे स्टाइल्स ब्रो। तो वेल इन्होंने एक रैपिड फायर दिया है जो कि इनका कमेंट है एज और रैंडी ऑर्टन। तो वेल ऑब्वियसली यहाँ पे मैं एज को चुनूंगा। सीना और ड्रू, तो वेल यहाँ पे मैं सीना को चुनूंगा। रोमन और सेथ रॉलिंस, तो मैं यहाँ पे रोमन रेंस को चुनूंगा। एजे और फिन बैलर, तो मैं यहाँ पे फिन बैलर को चुनूंगा। फिंड और ओल्ड ब्रे वाइट, तो भाई मैं यहाँ पे द फिंड को चुनना चाहूंगा। स्टोन कोल्ड और द रॉक, यहाँ पे द रॉक को मैं चुनना चाहूंगा। मॉक्सली और डीन एम्ब्रोस, तो मैं यहाँ पे डीन एम्ब्रोस को चुनना चाहूंगा। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और हाईलाइटर एसी, तो यहाँ पे मैं दोनों को चुनूंगा। अखिलेश और प्रणव ठाकुर, तो यहाँ पे मैं दोनों को चुनूंगा। तो वेल ऑब्वियसली बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पे इन्होंने रैपिड फायर दिया। वेल एजे स्टाइल्स भाई thank you ये पूछने के लिए। वेल सो वैसे चलते हैं नेक्स्ट वन कॉमेंट की तरफ। तो वेल नेक्स्ट वन कॉमेंट जो वेल तो ये कॉमेंट है मेरे दुश्मन डेका का। तो वेल इन्होंने पूछा है कि अगर रसलमेनिया 38 में द रॉक को अवेलेबल नहीं हुआ तो रॉक क्या Roman Reigns versus Brock Lesnar फिर से होगा एंड ब्रॉक लेसनर जीत जाएं, या तो Drew McIntyre versus Roman Reigns भी हो सकता है, ए, मतलब ऑप्शन होगा, क्या लगता है? वेल मे बी मुझे लगता है कि यहाँ पे Brock Lesnar versus Roman Reigns I think ये कुछ ज़्यादा ही बेटर होगा and Drew McIntyre versus Roman Reigns भी होता है तो I think बहुत ही अच्छा रहेगा। लेकिन मैं चाहूँगा पर्सनली यहाँ पे अगर रसलमेनिया में देखने को मिल रहा है तो Roman Reigns versus Seth Rollins हो जाए भाई, मतलब ये बहुत ज़्यादा गजब का मैच हो भी सकता है and Roman Reigns versus Brock Lesnar भी होगा तो I think बहुत ही अच्छा होगा। वेल सो नेक्स्ट वन इन्होंने पूछा कि क्या लगता है Bobby Lashley versus Randy Orton at Extreme Rules and Randy Orton जीत गए, फिर फ्यूचर में एक दिन तो रिडल वर्सेस रैंडी ऑर्टन का फ्यूड स्टार्ट होगा डब्ल्यू चैंपियन के लिए, योर ओपिनियन? तो वेल ऑब्वियसली अगर Randy Orton versus Bobby Lashley होता है जहां पे बॉबी लैशली वेल अगर वहां पे वो अपनी चैंपियनशिप आ जाते हैं एंड रैंडी ऑर्टन बन जाते हैं न्यू चैंपियन, तो ऑब्वियसली हमें फ्यूचर में रैंडी ऑर्टन वर्सेस रिडल देखने को मिलेगा ही एंड जो कि इंटरेस्टिंग भी रहेगा देखना। लेकिन मैं पर्सनली चाहूंगा कि यहाँ पे रिडल डब्ल्यू चैंपियन बने अगर उनको मौका मिले तो, क्योंकि रैंडी फिन उनके ऊपर कैसा टर्न करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा देखना। सो देखते हैं क्या हमें ये फ्यूचर में देखने को मिलेगा या फिर नहीं। वेल सो नेक्स्ट वन इन्होंने पूछा है कि I am your regular active viewer, love your videos. तो thank you भाई वीडियो हमेशा देखने के लिए, तो यार मतलब बहुत ही thank you यार। वेल सो नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि अंचल अत्रे का है। तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा है कि रैपिड फायर सीएम पंक और ब्रॉक लेसनर, तो मैं यहाँ पे ब्रॉक लेसनर को चुनूंगा। अंडरटेकर और स्टोन कोल्ड, तो यहाँ पे मैं अंडरटेकर को। Dean Dean Ambrose versus Seth Rollins, तो यहाँ पे भाई मैं यहाँ पे Seth Rollins obviously. Roman Reigns और रैंडी ऑर्टन, तो यहाँ पे Roman Reigns obviously. AJ Styles और फिन बैलर, तो एजे स्टाइल्स नहीं, यहाँ पे फिन बैलर। एज और द रॉक, तो भाई भाई यहाँ पे मैं चुनूंगा सीधा सीधा द रॉक को, प्लीज टेक it. तो भाई मैंने तुम्हारा क्वेश्चन ले लिया है, भाई है या बहन है, तो भाई मैंने तुम्हारा क्वेश्चन ले लिया है। वेल तो नेक्स्ट वन क्वेश्चन की तरफ चलता है। वेल नेक्स्ट वन क्वेश्चन जो कि डब्ल्यू अमित नंदलाल की तरफ से आ रहा है। तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा कि Demon Finn Balor returns in Universal Championship match and wins W Universal Championship. तो वेल अगर ऐसा होता तो भाई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा एंड पर्सनली मैं देखना चाहूँगा अगर डीमन फिन बैलर में भी अगर आते भी हैं तो मे भी मुझे लगता है कि वो एक्सट्रीम रूल्स में आएंगे एंड फिन हो सकता है Demon Finn Balor versus Roman Reigns का, जो कि भाई उसके उस मैच के लिए तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होऊंगा।
Well so next one question की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन क्वेश्चन जो कि रेसलिंग प्रोडिक्शन का है। तो वेल इन्होंने क्वेश्चन करके पूछा कि bro Roman Reigns versus Brock Lesnar mega match. Yes obviously wrestling prediction भाई, ये ऑब्वियसली एक मेगा मैच है, Roman Reigns versus Brock Lesnar, ये रेसलमेनिया के कैलिबर का है। सो देखते हैं भाई वैसे हमें ये मैच क्राउन ज्वेल में देखने को मिलेगा तो कैसा देखने को मिलता है। वेल तो नेक्स्ट वन क्वेश्चन जो कि संयम ओझा की तरफ से है। तो वेल इन्होंने कॉमेंट करके पूछा है कि bro your top five opponents for Drew McIntyre, RK Bro and Roman Reigns ले लेना। ओके भाई मैंने तुम्हारा क्वेश्चन ले लिया है। तो वेल ड्रू मैकिंटायर के लिए टॉप फाइव अपोनेंट्स तो मैंने भाई रोमन रेंस स्मैकडाउन से पहला मेरे नज़र में वही आते हैं। एंड सेकंड मैं चुनना चाहूँगा रैंडी ऑर्टन एक बार फिर से, क्योंकि मैं भाई Drew McIntyre versus Randy Orton एक बार फिर से देखना चाहता हूँ। एंड इसके बाद ड्रू मैकिंटायर वर्सेस जो कि मैं देखना चाहता हूँ सेथ रॉलिंस का match, and Drew McIntyre versus AJ Styles, and इसके बाद ड्रू मैकिंटायर वर्सेस जो कि लास्ट वन, एंड ये मैच होगा आई थिंक बहुत ही अच्छा होगा, Drew McIntyre versus Brock Lesnar एक बार फिर से, जिसमें ब्रॉक लेसनर में भी ड्रू मैकिंटायर को हरा दे। वेल ये मैं पांच मैचेस देखना चाहता हूँ ड्रू मैकिंटायर के साथ में एक बार फिर से। And RK Bro and Roman Reigns का तो भाई आर के ब्रो के साथ में तो भाई मैं देखना चाहूँगा RK Bro versus the Usos के मैचेस, एंड इसके बाद Commander Azeez and Apollo Crews, and भाई इसके बाद तो भाई यही दो तो मुझे लग रहा है कि एक अच्छे खासे अपोनेंट हो सकते हैं। वेल ऑब्वियसली देखते हैं आगे और भी अगर कोई अच्छा खासा अपोनेंट देखने को मिलेगा अगर टैग टीम में, क्योंकि टैग टीम मेरे को पूरी कमज़ोर दिखती है, तो देखते हैं क्या पता फ्यूचर में कोई अच्छी खासी टैग टीम बने तो भाई देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। एंड द न्यू डे तो है, तो भाई मैं मैं नहीं चाहता कि द न्यू डे से एक बार फिर से हो, सो वेल देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। वैसे आर के ब्रो का हमें किसके साथ टैग टीम मैच देखने को मिलेगा, क्योंकि उस उतना ज़्यादा अपोनेंट्स नहीं है, क्योंकि आर के ब्रो के सामने देखते हैं मतलब टैग टीम में कौन सा और भी बहुत बड़ा अच्छा खासा जो कि हमें देखने को मिलते हैं टैग टीम डिवीजन में, क्योंकि वैसे भी कमज़ोर चल रही है कड़ी इस टाइम पे। एंड रोमन रेंस की बात करें तो भाई रोमन रेंस के लिए अपोनेंट्स भरे पड़े हैं। पहला तो Roman Reigns versus Brock Lesnar हमें देखने को मिलेगा, एंड इसके बाद Roman Reigns versus Seth Rollins, Roman Reigns versus Finn Balor देखने को मिल ही रहा है, एंड इसके बाद रोमन रेंस वर्सेस जो कि द रॉक मैं देखना चाहूँगा, and Roman Reigns versus Drew McIntyre. Obviously ये मैच ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा मजा होने वाला है। तो वेल देखते हैं इन सारे मैचेस में से कौन कौन से मैचेस हमें देखने को मिलने वाले हैं। आई थिंक एक दो मैचेस तो हमें अभी कंफर्म होते हुए दिखाई दे चुके हैं, वो मैचेस हमें हमें देखने को मिलने वाले हैं। सो देखते हैं अभी और कौन कौन से मैचेस कंफर्म होते हुए दिखाई देते हैं। वेल सो चलते हैं नेक्स्ट वन कॉमेंट की तरफ। तो वेल नेक्स्ट वन कॉमेंट जो कि हमें देखने को मिल रहा है पीबी स्पेशल 202 की तरफ से। तो वेल इन्होंने कहा है कि can Roman win the Money in the Bank. Well obviously भाई रोमन रेंस के पास मतलब एक ही चीज़ अभी तक नहीं आई है, एंड वो है मनी इन द बैंक. तो वेल ऑब्वियसली मैं चाहूँगा Roman Reigns Money in the Bank जीते। एंड पहले तो हमें उनका फेस रन देखने को मिलता था जिसमें ऐसा नहीं लगता था कि वो मनी इन द बैंक जीत पाएंगे कभी भी, लेकिन अब जो इनका हमें हील रन देखने को मिल रहा है तो भाई इसमें पॉसिबल है कि Roman Reigns Money in the Bank briefcase जीत सकते हैं, एंड वो उस कैलिबर के सुपरस्टार भी हैं, तो मतलब मनी इन द बैंक जीतना भाई मतलब अगर जीत गए तो रोमन रेंस बहुत कमाल भी कर सकते हैं। सो ऑब्वियसली देखना इंटरेस्टिंग रहेगा अगर कभी Roman Reigns Money in the Bank briefcase जीतते हैं तो। वेल तो नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि हमें के एस बी खतरा स्वैग बॉय की तरफ से देखने को मिल रहा है। तो वेल इन्होंने कमेंट करके रैपिड फायर पूछा है। तो well Roman Reigns versus Shinsuke Nakamura, and तो भाई Roman Reigns, Drew McIntyre versus Keith Lee, तो यहाँ पे मैं चुनूंगा भाई ड्रू मैकिंटायर को। The Alpha Academy versus RK Bro, RK Bro, Edge और ब्रॉक लेसनर, तो भाई यहाँ पे मैं चुनना चाहूँगा एज को।
And Seth Rollins versus Bobby Lashley, तो वेल ऑब्वियसली मैं यहाँ पे सेथ रॉलिंस को चुनूंगा। Big E versus Baron Corbin, तो भाई मैं यहाँ पे बैरन कॉर्बिन को चुनूंगा। Jeff Hardy versus Rey Mysterio, तो भाई मैं मैं यहाँ पे Jeff Hardy. And AJ Styles versus Karrion Kross, तो भाई एजे स्टाइल्स ऑब्वियसली। तो वेल आई थिंक अगर इनमें से तुमने मैच कहा है सभी को, तो भाई सभी मैचेस बहुत ही अच्छे खासे होने वाले हैं। Well so next one comment की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि हमें गेमिंग टेक थ्री की तरफ से देखने को मिल रहा है। तो वेल इन्होंने पूछा कि क्या बैकी लिंच इस ईयर के एंड तक चैंपियन रहेंगी? वेल आई थिंक मुझे लगता है कि यस, बैकी लिंच इस ईयर के मतलब एंड तक चैंपियन रहेंगी। एंड इसके बाद मुझे लगता है कि रसलमेनिया तक भी चैंपियन रहेंगी, क्योंकि उनको रसलमेनिया में भी कोई अच्छा खासा अपोनेंट मिले, क्योंकि बैकी के रिटर्न के बाद स्मैकडाउन का वुमेन्स डिवीजन बेहतर लग रहा है रॉ से कंपेयर करें तो। भाई ऑब्वियसली यार मतलब वुमेन्स डिवीजन जो स्मैकडाउन का है अब तो बहुत ज़्यादा खतरनाक दिखाई दे रहा है, तो जो कि ऑब्वियसली बहुत ही अच्छी बात है। Well so next one comment की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि यस डबल ए की तरफ से है। तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा कि what are you expecting from Brock Lesnar versus Roman match. Well obviously ये जो मैच होने वाला मैं इससे एक्सपेक्ट बहुत कुछ कर रहा हूँ। एंड मैं चाहता हूँ यहाँ पे टाइटल चेंज ना देखने को मिले, रोमन रेंस यहाँ पे टाइटल रिटर्न कर लें, लेकिन ये जो मैच हो एकदम डिस्ट्रक्टिव मैच हो एंड खतरनाक मैच देखने को मिले, जो कि जिसमें Roman Reigns and Brock Lesnar एक दूसरे को तोड़ फोड़ दे, जो कि आई थिंक बहुत ज़्यादा बेटर होगा, इंटरेस्टिंग रहेगा, एक हार्ड कोर टाइप का मैच देखने को मिल जाए, मतलब ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है ये मैच देखने के लिए। एंड भाई इस मैच के बारे में इमेजिन करके एक भाई मजा आने लगता है कि यार मतलब कैसा मैच होगा एंड कितना खतरनाक मैच होगा। Well so next one comment की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि हमें लोमेस नागा की तरफ से देखने को मिल रहा है। तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा कि क्या अगर ब्रॉक लेसनर यूनिवर्सल चैंपियन बनते हैं तो रोमन फेस टर्न कर सकते हैं क्या? वेल, देखो यार फिलहाल तो जो रूमर्स हमें देखने को मिले हैं वेल, तो उस हिसाब से मुझे नहीं लगता कि भाई मतलब हमें फेस टर्न ये करते हुए दिखाई दे सकते हैं रिसेंट के टाइम में। एंड ये मुझे लगता है कि एक दो साल बाद ही देखने को मिलेगा अगर फेस टर्न करना भी रहेगा तो। एंड ब्रॉक लेसनर भाई यूनिवर्सल चैंपियन बनना बड़ा मुश्किल लग रहा है मुझे, क्योंकि रोमन रेंस को हराना बड़ा ही मुश्किल है, लेकिन सामने ब्रॉक लेसनर है तो भाई कुछ भी हो सकता है। Well so next one comment की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि स्पोर्ट्स का अंपायर का है। तो वेल इन्होंने कमेंट में मतलब रैपिड फायर दिया है। तो वेल फर्स्ट गोल्डबर्ग स्पीयर या रोमन रेंस स्पीयर, तो वेल ऑब्वियसली रोमन रेंस का spear. Dirty Deeds versus Future Shock DDT, Dirty Deeds भाई डर्टी डीड्स। वेल तो थर्ड है the Mankind mandible claw versus the Fiend mandible claw. तो वेल ऑब्वियसली the Mankind का मैंडिबल क्लॉ, क्योंकि भाई वो कुछ ज़्यादा ही ऑब्वियसली एक अच्छा खासा मैंडिबल क्लॉ था उस टाइम का। वेल सो नेक्स्ट वन इन्होंने पूछा कि calf crusher versus figure four. तो वेल ऑब्वियसली यहाँ पे भाई फिगर फोर कुछ ज़्यादा ही प्रेशर बना देता है पैरों के ऊपर एंड ऐसा लगता है कि पैर टूटने ही वाले हैं। एंड पेडिग्री वर्सेस न्यूट्रलाइजर, भाई ऑब्वियसली पेडिग्री, भाई पेडिग्री कुछ ज़्यादा ही खतरनाक है। Boston Crab sharp shooter versus Edge Carter, well I think मुझे लगता है कि यहाँ पे बोस्टन क्रैब, आई थिंक मुझे लगता है ये खतरनाक है, बोस्टन क्रैब या शार्प शूटर। भाई मैं इसमें फंस चुका हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे अगर चुनना चाहूँगा तो भाई शार्प शूटर को चुनूंगा, क्योंकि वो अच्छा मतलब अच्छा लगता है देखने में।
S T F versus cross face, भाई यहाँ obviously S T F, S T F अच्छा खासा है। किमुरा लॉक वर्सेस आर्म बार, भाई ऑब्वियसली किमुरा लॉक, भाई किमुरा लॉक बहुत ही खतरनाक लॉक देखने को मिलता है। Please pick my rapid fire, big fan bro. अरे thank you भाई, बिग फैन यार, मतलब thank you. So next one question की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन क्वेश्चन जो कि वाइपर द डेड शॉट की तरफ से देखने को मिल रहा है। तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा कि Randy Orton new W champion at Extreme Rules, Goldberg attack Lashley in Extreme Rules and help Randy Orton to win W championship, then start the feud in Crown Jewel Goldberg versus Bobby Lashley. Well I think तुमने ये जो आइडिया पिच किया है बहुत ही अच्छा खासा आइडिया मुझे देखने को मिल रहा है। एंड अगर ऐसा कुछ होता है तो भाई इंटरेस्टिंग रहेगा, लेकिन देखते हैं हमें क्या अगर ऐसा कुछ देखने को मिलेगा या फिर नहीं देखने को मिलेगा। एंड हम भी चाहते हैं यार, मतलब रैंडी ऑर्टन एक न्यू डब्ल्यू चैंपियन बने एंड ये जो चैंपियनशिप रन हो ये बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिले। Well so next one question है जो कि फारूक गेमिंग का। तो वेल इन्होंने भी रैपिड फायर किया है रोमन रेंस और सेथ रॉलिंस। तो यहाँ पे obviously Roman Reigns, Chad Gable versus Apollo Crews. तो भाई मैं अपोलो क्रूज को चुनना पसंद करूंगा। और न्यू डे और दी यूसोस भी थे क्या? तो वेल ऑब्वियसली मैं यहाँ पे दी यूसोस यार, मतलब the Usos obviously. Well my question is Kevin Owens W में वापस कब आएगा? Please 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 my question. Kevin Owens I think W में वापस जल्दी आ जाएंगे यार, मतलब अभी एक ही हफ्ता तो हुआ उनके गाए, मतलब देखते हैं भाई जल्दी हमें देखने को मिले केविन ओवेंस, जो कि I think बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि केविन ओवेंस को मैं एक अच्छा खासा पुश मतलब देते हुए देखना चाहता हूँ एंड केविन ओवेंस बने न्यू चैंपियन यार, मैं चाहता हूँ यार ये चीज़। Well so next one comment की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि हमें रक्षण रक्षण की तरफ से देखने को मिल रहा है। तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा है कि रेसलमेनिया 38 रोमन रेंस अपोनेंट कौन हो सकता है, 22 में कौन सा रेसलर बेबी फेस टर्न कर सकता है। तो वेल भाई 22 में I think कौन सा रेसलर बेबी फेस टर्न कर सकता है, तो इसका मुझे लग रहा है कि I think Seth Rollins का हमें बेबी फेस टर्न देखने को मिल सकता है एंड रोमन रेंस का रेसलमेनिया 38 का अपोनेंट मैं चाहूँगा कि सेथ रॉलिंस ही देखने को मिले and Seth Rollins versus Roman Reigns I think WrestleMania में बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है एंड अच्छा मैच भी होगा। वैसे देखते हैं होता भी है या फिर नहीं होता है। वैसे नेक्स्ट वन क्वेश्चन जो कि ट्राइबल चीफ स्लेयर का है। तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा कि क्या पेज 2022 तक रॉयल रंबल जीत सकती हैं, वो भी सरप्राइज रिटर्न करके। वेल, अगर ऐसा कुछ होता है तो भाई ऑब्वियसली बहुत बड़ा शॉकर होगा एंड बहुत ही अच्छा लगेगा कि देख के मतलब पेज वापस से हमें जो कि रेसलिंग के रिंग में वापस देखने को मिले। एंड मैं चाहता हूँ पर्सनली हमें ऐसा कुछ मतलब जो मिरेकल हमें ऐसा कुछ देखने को मिले एंड मैं चाहता हूँ पेज वापस हमें इन रिंग एक्शन में देखने को मिले। वैसे नेक्स्ट वन क्वेश्चन है जो कि नेक्स्ट वन क्वेश्चन तारिक अकमल का है। तो वेल इन्होंने कहा कि when will draft happen question mark. मुझे नहीं लगता भाई ड्राफ्ट अभी मतलब उसके डेट भी फिक्स नहीं हुए हैं। मैंने सुबह तुम्हें अपडेट भी दिया कि मतलब उसके बारे में अभी सोचा भी नहीं जा रहा, तो देखते हैं कब तक हमें ड्राफ्ट कंफर्म होते हुए दिखाई देता है। एंड ऑब्वियसली सब लोग कह रहे हैं कि क्राउन ज्वेल के पहले देखने को मिल सकता है, सो देखते हैं हमें कब तक देखने को मिलेगा। गोल्डबर्ग वर्सेस जॉन सीना कब होगा? वेल मुझे नहीं लगता कि जॉन सीना वर्सेस गोल्डबर्ग में भी अगर हमें देखने को मिलता तो I think वो सर्वाइवर सीरीज या फिर हमें मतलब रॉयल रंबल के टाइम पे देखने को मिलता तो I think बहुत ही अच्छा होता। वेल अगर ये होगा तो मे बी रसलमेनिया में होगा एंड मे बी मुझे लगता है कि नहीं होगा। वेल सो देखते हैं होता भी है या फिर नहीं। वेल तो नेक्स्ट वन इन्होंने पूछा कि W champion Bobby was boring reign, your opinion. And भाई मुझे भी लग रहा है कि भाई I think मुझे लग रहा है कि डब्ल्यू चैंपियनशिप का जो रन देखने को मिल रहा है बॉबी लेस्ली का, ये थोड़ा बहुत फीका हमें जरूर देखने को मिल रहा है, मतलब वो इंटरेस्टिंग थिंग हमें नहीं देखने को मिल रहा है। एंड I hope कि आगे अगर हमें डब्ल्यू चैंपियनशिप का जो बॉबी लेस्ली का रन देखने को मिल रहा है वो अच्छा खासा देखने को मिले। एंड तो देखते हैं भाई। Well so next one comment की तरफ चलता है। वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि गौरंग पाल का है, तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा है कि भाई क्राउन ज्वेल में अगर रोमन ब्रॉक से हार गया तो क्या रोमन का मोमेंटम खराब होगा, और क्या होगा अगर ब्रॉक हार गया तो ब्रॉक का मोमेंटम खराब होगा। तो वेल मैं यहाँ पे चाहूँगा कि भाई अगर सही में अगर क्लियर हार गए रोमन रेंस यहाँ पे तो मे भी मुझे लगता है कि रोमन रेंस का थोड़ा बहुत मोमेंटम तो ख़राब हो ही जाएगा। एंड ब्रॉक अगर हार गए तो मुझे लगता है कि उतना मोमेंटम ख़राब नहीं होगा, क्योंकि रोमन रेंस एक हील सुपरस्टार है, तो हील सुपरस्टार है तो भाई हील्स टैक्टिक्स कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, लाइक लो ब्लो या फिर कोई भी तरीका अपना के यहाँ पे रोमन रेंस जो कि चैंपियनशिप को रिटेन कर सकते हैं। तो वेल जिससे ब्रॉक लेसनर का मोमेंटम भी खराब नहीं होगा। तो वेल मैं ऑब्वियसली मैं यहाँ चाहूँगा कि रोमन रेंस जो कि चैंपियनशिप को रिटेन कर लें एंड कोई ना कोई जो अपना तरीका अपनाते हैं वो तरीका हमें देखने को मिले रोमन रेंस की तरफ से, जो कि ऑब्वियसली अगर ये होता है तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा देखना। Well so next one comment की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि रोमन लेसनर का है, तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा कि मेरा मेरा रिपीट फायर लेना प्लीज़। ओके रोमन और Brock Lesnar obviously Roman Reigns, AJ Styles और सेथ रॉलिंस तो ऑब्वियसली यहाँ पे सेथ रॉलिंस, ब्रेट हार्ट और शॉन माइकल तो वेल यहाँ पे मैं शॉन माइकल, जॉन मॉक्सली और सीएम पंक तो ऑब्वियसली यहाँ पे सीएम पंक, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अखिलेश और शहनवाज, तो वेल इसमें से एक बंदे को हटा दो, मैं यहाँ पे ऑब्वियसली चुनना चाहूँगा extraordinary man who can do extraordinary thing को। वेल ऑब्वियसली तीनों ही बंदे अच्छे खासे बंदे हैं, तीनों अपने ही बंदे हैं, कोई भाई इनमें चुनना क्या। वेल वैसे ऑब्वियसली मैं बोलूँ तो तीनों ही अच्छे हैं। वैसे नेक्स्ट वन क्वेश्चन जो कि है ब्रॉक लेसनर वर्सेस रोमन, इसमें से कौन जीत सकता है? तो वेल मैं चाहूँगा यहाँ पे रोमन रेंस जीते एंड रोमन रेंस रिटेन करे universal championship. Well so next one question जो कि तुषार शर्मा की तरफ से है, तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा कि भाई क्या इस स्मैकडाउन में फिन बैलर हार जाए रोमन रेंस से कैसे भी, और एक्सट्रीम रूल्स में फिन बैलर अपने डीमन वाले कैरेक्टर में आए और हरा दे रोमन इसको, please pick my question. Okay भाई मैंने तुम्हारा क्वेश्चन पिक कर लिया है। तो वेल देखो यार इसके चांसेस मे भी हो सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से मैच हमें कंफर्म होते हुए दिखाई दिया है एंड ब्रॉक लेसनर के चांसेस भी नहीं लग रहे कि वो हमें एक्सट्रीम रूल्स में देखने को मिलेंगे। सो मे बी हमें फिन बैलर का डीमन अवतार देखने को मिले, जहां पे demon Finn Balor versus Roman Reigns में भी हमें देखते मतलब होते हुए दिखाई दे सकता है, जो कि देखना इंटरेस्टिंग भी रहेगा एक्सट्रीम रूल्स के अंदर। वेल तो नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि हमें जितेंद्र कुमार का देखने को मिल रहा है, तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू और ए डब्ल्यू फुल रीजन बताओ कौन बेस्ट है और क्यों बेस्ट है। तो वेल मैं यहाँ पे चुनूंगा भाई डब्ल्यू डब्ल्यू एंड क्यों बेस्ट है, क्योंकि भाई डब्ल्यू के पास वर्ल्ड के सबसे बेस्ट रेसलर हैं एंड अभी भी वो टॉप पे चल रही है एंड डब्ल्यू की रेटिंग्स भी बहुत ही अच्छी खासी आती है रेटिंग के मामले में एंड ग्लोबली फेमस भी जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू है and I think story lines भी कुछ हद तक बेटर देती है। तो वेल ऑब्वियसली फिलहाल के टाइम पे डब्ल्यू डब्ल्यू बहुत ही अच्छे खासे तरीके से स्टैब्लिश है एंड ए डब्ल्यू को अभी मतलब उनको स्टैब्लिश होने में अभी और टाइम लगेगा। तो वेल देखते हैं ए डब्ल्यू कब तक मतलब स्टैब्लिश होती है, लेकिन फिलहाल के लिए भाई डब्ल्यू डब्ल्यू बेस्ट है। वेल सो चलते हैं नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ। तो वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि हमें ज्योति शर्मा का देखने को मिल रहा है, तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा कि क्या निक्की बेला और जॉन सीना का रिलेशनशिप it's really और नॉट, क्या ये भी डब्ल्यू का एक पार्ट है? वेल मुझे नहीं लगता कि ये डब्ल्यू का पार्ट है, क्योंकि अगर ये डब्ल्यू का पार्ट होता तो हमें अभी तक रिलेशनशिप अच्छा खासा हो जाता। वेल ये रिलेशनशिप अभी अच्छा नहीं है एंड निक्की बेला अलग जा चुकी है, जॉन सीना अलग जा चुके हैं, उनका एंगेजमेंट भी हो चुका है जॉन सीना का अलग। वेल तो ये डब्ल्यू का पार्ट नहीं है, ये रियल है, मतलब जॉन सीना एंड निक्की बेला एक साथ नहीं है, अलग अलग है अब। Well so next one comment की तरफ चलता है। वेल नेक्स्ट वन कॉमेंट जो कि हमें आर के किलर की तरफ से देखने को मिल रहा है। तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा कि bro Brock Lesnar versus Cena होगा? वेल, मुझे नहीं लगता। अब अब फिलहाल के टाइम पे सिचुएशन देख के तो मुझे नहीं लग रहा कि Brock Lesnar versus John Cena होगा एंड और रोमन रेंस वर्सेस सीना होगा, दोनों मैच होने वाले हैं फिर से। वेल, मुझे नहीं लगता कि यार Roman Reigns versus John Cena भी फिर से हमें एक बार देखने को मिलेगा and Roman Reigns versus John Cena I think अब अब हमें नहीं शायद से देखने को मिलेगा कभी भी। वेल मे बी पॉसिबिलिटी हो भी सकती है। वेल अभी तो फिलहाल देख के तो मुझे नहीं लग रहा कि अब रोमन रेंस वर्सेस सीना होगा and Brock Lesnar versus Cena के चांसेस भी बहुत कम है। Well so next one comment की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन कॉमेंट जो कि हमें क्रेजी ए एस एच का देखने को मिल रहा है। तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा कि भाई ब्रॉक लेसनर नेक्स्ट स्मैकडाउन में अटैक करेगा क्या रोमन रेंस पे? वेल, देखो यार ऑब्वियसली हम तो पक्का नहीं कह सकते कि हमें ब्रॉक लेसनर का पक्का रिटर्न देखने को मिलेगा आने वाले स्मैकडाउन में एंड मे बी क्या पता डब्ल्यू को शॉकर प्लान करके रखी हो। वेल, फिलहाल अगर स्टोरी लाइन को अगर नहीं करना एक्सट्रीम रूल्स तक, मतलब एक्सट्रीम रूल्स में अगर ब्रॉक लेसनर वर्सेस मतलब रोमन रेंस नहीं करवाना है, अगर क्राउन ज्वेल में करवाना है तो वेल मुझे नहीं लगता कि ब्रॉक लेसनर आएंगे एंड ब्रॉक लेसनर मुझे लगता है कि एक्सट्रीम रूल्स में मे बी आ सकते हैं। Well so next one comment की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि हाफिज मुआज का है। तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा कि bro Seth Rollins versus Edge का मैच क्राउन ज्वेल में हो सकता है, please pick my question, big fan bro. तो वेल थैंक यू भाई, फैन भाई मतलब थैंक यू यार। And so Seth Rollins versus Edge का क्राउन ज्वेल में मैच, भाई मुझे नहीं लगता कि सेथ रॉलिंस वर्सेस एज का अब क्राउन ज्वेल में मैच होगा। वेल तो मुझे लग रहा है कि क्राउन ज्वेल में मे भी हमें एज वर्सेस जो कि एजे स्टाइल्स का मैच हमें देखने को मिल सकता है। Well so next one question की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन क्वेश्चन जो कि राजवीर सिंधरम का है। तो वेल इन्होंने क्वेश्चन करके पूछा है कि क्या अगली बार ब्रॉक लेसनर हेयर कट करवा के आएंगे? वेल ऑब्वियसली बहुत ही अच्छी बात है। वेल, देखो यार मुझे लग रहा है कि हो सकता है अगर ब्रॉक लेसनर मतलब वापस से आए तो हेयर कट करवा सकते हैं, लेकिन भाई ब्रॉक लेसनर का ये जो वाला लुक है ना भाई बहुत ज़्यादा डेंजर देखने को मिल रहा है एंड अच्छा खासा लुक देखने को मिल रहा है। तो वेल पर्सनली मैं नहीं चाहूँगा कि वो अपना हेयर कट करवा के आए एंड अगर हेयर कट करवा के आते हैं तो भाई वो भी देखना बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, इंटरेस्टिंग भी रहेगा। वेल सो नेक्स्ट वन क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन क्वेश्चन जो कि ओ टी वी मिक्स का है। तो वेल इन्होंने क्वेश्चन करके पूछा है कि Sami Zayn versus Roman Reigns होगा सर्वाइवर सीरीज में? वेल इसके चांसेस तो मुझे बहुत कम लग रहे हैं। वेल नेक्स्ट वन इन्होंने पूछा है कि वुमेन्स टीम एनएक्सटी। वेल तो मुझे नहीं लगता कि इस बार हमें एनएक्सटी का इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलेगा सर्वाइवर सीरीज में। फोर वुमेन्स कहाँ है? तो well I think four women's कर का मतलब देखो यार फोर वुमेन्स हमें कब तक देखने को मिलती है। Viking Raiders Raw tag team championship match, मतलब देखते हैं भाई वाइकिंग रेडर्स हमें इनका मैच देखने को मिलता है कि नहीं रॉ टैग टीम चैंपियनशिप के लिए, जो कि आई थिंक अगर होता है तो देखना इंटरेस्टिंग भी रहेगा।
Darby Allin versus CM Punk कौन किसको सपोर्ट करोगे? तो वेल मैं यहाँ पे ऑब्वियसली सीएम पंक को सपोर्ट करूंगा। एंड भाई इतने दिनों बाद रिटर्न किया है बंदा, तो सीएम पंक को जीतना भी चाहिए। वेल सो इन्होंने नेक्स्ट वन पूछा कि Cesaro, Edge, Jey Uso, Bryan, Rey Mysterio, इन सभी अपोनेंट में से रोमन रेंस का बेस्ट अपोनेंट कौन है? Please pick my question, pick कर लेना प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। ओके, इतना प्लीज़ बोलने के बाद तो भाई मैंने ऑब्वियसली पिक कर लिया आपका क्वेश्चन। एंड भाई इनमें से सबसे बेस्ट अपोनेंट I think जो मुझे लगता है वो the rated R superstar Edge ही थे। एंड एज बहुत ही अच्छे खासे अपोनेंट थे जो कि रोमन रेंस के। And Edge and Kevin Owens, भाई इन दोनों में से मुझे लगता है कि बेस्ट अपोनेंट थे इनके। Well so next one comment की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन कमेंट जो कि हमें देखने को मिल रहा है पंकज की तरफ से। तो वेल मेरे नाम के इंपोस्टर हैं। तो वेल इन्होंने पूछा कि रोमन रेंस कब बेबी फेस होंगे, Roman Reigns versus Brock Lesnar WrestleMania 34 और Crown Jewel 2021। Please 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 pick my question. Okay well तो मैंने आपका क्वेश्चन यहाँ पे पिक कर लिया है। एंड रोमन रेंस का बेबी फेस टर्न मुझे लगता है कि अभी फिलहाल के टाइम पे तो नहीं देखने को मिलेगा। And Roman Reigns versus Brock Lesnar में भी मुझे नहीं लगता कि वहाँ पे Roman Reigns as a face देखने को मिलेंगे। यहाँ पे फेस तो I think Brock Lesnar है। एंड तुम एक दो साल के लिए तो छोड़ ही दो कि रोमन रेंस हमें एज अ फेस देखने को मिलेंगे। एंड तो WrestleMania 34 Roman Reigns versus Brock Lesnar और क्राउन ज्वेल 2021। तो भाई मुझे यहाँ पे क्राउन ज्वेल का 2021 का मैच I think इसके लिए मैं कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड हूँ एंड देखना इंटरेस्टिंग रहेगा, क्योंकि इसमें हमें सारी चीज़ें अलग देखने को मिल रही है। क्योंकि उस टाइम पे रोमन रेंस फेस थे, यहाँ पे रोमन रेंस हील है, वहाँ पे ब्रॉक लेसनर हील थे जो कि यहाँ पे ब्रॉक लेसनर फेस देखने को मिल रहा है। रोमन रेंस का अच्छा खासा नया कैरेक्टर देखने को मिल रहा है ट्राइबल चीफ के साथ, एंड ब्रॉक लेसनर का नया लुक एंड नया मतलब इतने दिनों बाद वापस देखने को मिले हैं। ऑब्वियसली यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें चेंजेस हैं जो कि मतलब ये मैच बहुत ही बेस्ट होने वाला है। Well so next one comment की तरफ चलते हैं। लास्ट वन कमेंट है जो कि बास्ता स्टार का। तो वेल इन्होंने कमेंट करके पूछा है कि रेसल चार्टर और रेसल इंडिया, तो ऑब्वियसली रेसल चार्टर तुम और तुम्हारी फैमिली। तो वेल मैं ऑब्वियसली मेरी फैमिली, तुम्हारी फैमिली और फ्रेंड्स, तो मेरी फैमिली, मैं फैमिली को ही चुनूंगा। डब्ल्यू डब्ल्यू और your channel, obviously W W अगर पिक नहीं किया तो वीडियो स्किप कर करके देखूंगा। अरे भाई वीडियो स्किप मत किया करो, वीडियो पूरा देखा करो। वेल सो भाई मैं तुम्हारे क्वेश्चन सभी लेने की कोशिश करता हूँ एंड इसमें भाई बहुत ज़्यादा मेहनत लग जाती है वीडियो को बनाने में, तो इसलिए भाई वीडियो पूरा जरूर देखा करो। तो वेल I hope तुम लोग वीडियो पूरा देखोगे। तो वेल आज के शो का मेन इवेंट भाई बास्ता स्टार ने किया एंड शुरुआत बहुत ही अच्छी खासी हमें यहाँ पे देखने को मिली, जो कि यहाँ पे शुरुआत हमें करते हुए दिखाई दी है I think AJ Styles ने, जो कि I think अच्छा भी था। तो वेल मज़ा आया आज का कमेंट सेक्शन मतलब जो कि क्यू एन ए करके। तो वेल आपको कैसा लगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वेल अगर आपको वीडियो पसंद आई तो यार लाइक डिसलाइक शेयर सब्सक्राइब जो भी करना है कर सकते हो। एंड सो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन।
पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।